हमारे एनजीओ सेक्टर में जिन्होंने एक प्रकार से मोनोपोलाइज किया था, ऐसे लोगों ने एनजीओ सेक्टर में जिस समय बड़े पैमाने पर सफाई के कानून बने, ट्रांसपेरेंसी के कानून बने, तो उसको बहुत विरोध किया। और जिसका उल्लेख प्रफुल्ल ने कहा, मैंने स्वयं ये देखा कि देखिए, जब भी कोई विकास का प्रकल्प होता है तो एक दूसरा पर्सपेक्टिव होता है और उस दूसरे पर्सपेक्टिव को भरना ही चाहिए। One must understand the other perspective. लेकिन जब ये ध्यान में आता है कि this is not the other perspective, ये तो एक प्रकार से बिजनेस है, आंदोलन जीवी लोगों का बिजनेस, ये जब ध्यान में आता है और वही लोग हर जगह दिखते हैं, उनके अकाउंट में अलग-अलग जगह से पैसा आ रहा है, तब मन में शंका पैदा होती है कि भारत जिस गति से प्रगति कर रहा है तो भारत की प्रगति से दुनिया तो खुश नहीं होगी, भारत ही खुश होगा। क्योंकि जब हम प्रगति करते जाते हैं, जैसे हमने ब्रिटेन को पीछे छोड़ दिया तो ब्रिटेन ने तालियां थोड़ी बजाई होगी, मन ही मन में गाली दी होगी कि ये कैसे आगे चले गए। तो ऐसे दुनिया में बहुत लोग और बहुत देश ये चाहते हैं कि भारत की प्रगति की ये जो गाड़ी है इसको कैसे रोका जाए। और फिर ऐसे लोग बहुत फ्लैशी नेम के एनजीओज और उनके अगर हम विजन और मिशन देखें तो ऐसा लगता है कि मानवता को यही बचा सकेंगे, लेकिन उनके कार्य अगर हम देखेंगे तो ध्यान में आता है कि उनका कार्य एक ही है, भारत के विकास को रोकना। और इसलिए ऐसे लोगों को रोकना ये जरूरी है। आज इस बात में कोई दो राय नहीं हो सकती कि अगर हम विकास में सस्टेनेबिलिटी नहीं लाएंगे तो मानवता के सामने एक बहुत बड़ा प्रश्न खड़ा होगा और खड़ा हो चुका है। सस्टेनेबिलिटी की आवश्यकता है ही, सस्टेनेबिलिटी के सिवाय हम आगे बढ़ ही नहीं सकते। लेकिन सस्टेनेबिलिटी का अपना डेफिनेशन तैयार करके और हमारी शर्तों पर आप काम कीजिए, ऐसा कहने वाले जो लोग हैं उनसे मेरा विवाद है। और मैं ऐसा मानता हूं कि आज आगे बढ़ते समय सस्टेनेबिलिटी के साथ आगे बढ़े, और कई बार जो दूसरा पर्सपेक्टिव होता है वो सही होता है, और ऐसे समय सरकार के रूप में दो कदम पीछे लेने में हम कोई अपयश नहीं मानते, हम अपनी हार नहीं मानते, हम पीछे लेते हैं। और इसलिए मुझे लगता है कि ये जो इंडियाज मूवमेंट है इसको अगर हमको कैप्चर करना है, और देखिए मूवमेंट हर समय के लिए नहीं है। प्रधानमंत्री जी ने 2047 की बात की है, 2047 India has to be a developed nation.
और ये क्यों कहा है? हमारा डेमोग्राफिक एडवांटेज ये 2035 में पीक पर होगा, उसके बाद भी आगे 15-20 साल उसका फायदा हमको होगा, लेकिन उसके बाद हम लोग जिस प्रकार से आज डेवलप्ड इकोनॉमीज की परिस्थिति है, वहां एजिंग पॉपुलेशन बढ़ रही है, एक साइकिल है। इस साइकिल में आज हमारा समय है और जब हमारा समय है, ऐसे समय अगर हम लोगों ने उस समय को खो दिया, छोटी-छोटी चीजों में उलझकर हमने अगर इसको खो दिया, तो भारत के अंतिम व्यक्ति का विकास हम नहीं कर पाएंगे, भारत के विकास की संकल्पना को, परिकल्पना को हम पूरा नहीं कर पाएंगे। इसलिए मैं ऐसा मानता हूं, यही वो समय है कि जब हमको दृढ़ता के साथ आगे बढ़ना होगा, समाज और देश की भावना को जागृत रखते हुए आगे बढ़ना पड़ेगा और अपना कर्तव्य क्या है, अधिकार तो सबको पता है, लेकिन अपना कर्तव्य क्या है इसको समझकर आगे बढ़ना पड़ेगा। तो निश्चित रूप से उस भारत की जो संकल्पना हमने देखी है कि जो भारत विश्व में एक ऐसा देश जो विश्व को दिशा दे रहा है, ऐसा भारत हम तैयार कर पाएंगे। मैं फिर एक बार वाई फोर डी को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। ऐसा ही आपका काम चलता रहे, आपकी प्रगति चलती रहे।